Minecraft के अंदर मेरा base कुछ ऐसा दिखता है इसलिए मैंने सोचा मैं अपने लिए एक walking house बना देता हूँ पर यार इसके अंदर वो बात नहीं आ रही मतलब बहुत लोगों ने मना दिया यह तो यूनो वाट हम लोग Minecraft का सबसे बड़ा walking house बना देते हैं किता बढ़ा है इसमें आरही है ना फिलब और मैं तो सोच रहो इसके अंदर वो सारी चीज़ा होनी चाहिए जो एक base में होते हैं जैसे कि घर, farm, storage और बहुत सारा space पर इसको बनाने के लिए अमनों को काफी सारा space की जरूँत होगी इसलिए यह यह मेरा पहला लेक डिजाइन अब देखो यह परफेक्ट हाइट का है यह लेक की तरह तक दिखता है बस में प्रॉबलम ही है जब यह चलता है अशे चंब चलो करने लगता है तो sadly, design rejected यह है मेरा दूसरा लेक डिजाइन यह काफी फास्ट है लेकिन में प्रॉबलम ही है कि एक पैर जासे दिखता तक नहीं है मतलब what is this और मुझे नहीं लगता है यह हमारे हाउस के इंदर फिट हो पाया क्योंकि लिटली स्पीड देख रहे उसकी तो अब मुझे लग रहा है यह वाला देजाइन भी काभी फाल दू मुना है मैंने और फाइनली यहा मेरा सीसरा लेक डिजाइन यह एक पैर की तरह दिखता तक है और यह परफेक्ट हाइट का भी है हम लोग इसको फाइनली और करकर देखें तू यह एक्चुली एक कदम ले लेता है और भाई साफ तुम लोग को पता नहीं कितार टाइम बिता है मैंने इसको बनात हुए एनवीज अब जब यह डिजाइन सेलेक्ट होई चुका है मैं सोचो हम लोग इसके सब फाच और लेक बना लेंगे वो परफेक्ट अमाउंट रहेगी ना इसके लिए अब वैसे तुम लोगा क्वेशन होगा कि यह सब तो अलग-अलग रेट सुन मशीन है यह सब साथ में कैसे चलेंगी वाइस विकर मत करो मेरा इस सब के लिए और एक स बना दो जो पहले इस पैर फिर इस पैर फिर ऐसे ऐसे करके सारे पैरों को कनेक्ट कर देता है तो ऐसा लेगा कि मशीन एक्शुली वाग कर रही है और चली हम लोग का अगला टास्क होने वाल है एक कनेक्टर को बना लो बेना मतलब है कुछ ऐसी चीज़ अब तुम यहां पर देख रहा है कि ऐसे करके हम लोग के सारे पैर एक जिग-जग से पैटर्न के अंदर कनेक्ट होने अभी तो वैसे मैंने आदा बनाया है मतलब बाकी का मैं बना लूँ है लेकिन मैं तुम लोग को एक्स्प्लेन करने के लिए जिस मैंने थोड़ा सा बना के दिखा दिया लेकिन तुम लोग को आईडिया सामझे में आ गया हो गया है इसलिए हम लोग जल्दी से बाकी की मशीन को बनायेते हैं 3 hours later Okay मैंने finally इसको पूरा finish कर दिये अब भई हम लोग को चेक करना है कि actually work भी करती है कि नहीं Please और कर जाना, please और कर जाना And तुम लोग को पता नहीं किता हो रहा हूं मैं अभी मतलब तीन गंटे लगें पूरे सिर्फ connector को मनाने में और पैरों को तो मैं गिन भी नहीं रहा हूं तो भई normal walking house बनाने हमाले थोड़े डर चुके हैं लिटरली इसका एक पैर पूरे की पूरे उनलों की बिल जित्ता बड़ा है अब तो तो लोगों को मेरे पर भरोसा हुई गया होगा इसलिए जल्दी से अब उस लाल सब्स्क्राइब बटन को दबा दो बढ़िया यार हम लोग की पूरी की पूरी वर्क कर गी अब एक्शली हम लोग इसको जल्दी से स्टॉफ पढ़ते हैं क्योंकि अब अम लोगों को प्लैटफंग बनाने की दरोगते हैं इसके पर हम लोग का एक्शली घर आएगा अब देखो मेरे पास इसको बनाने के लिए सारे मटीरियल्स तो हैं सिवाए सारी हनी के और नॉर्मली हनी कलत करना तो भई बड़ा खतना काम है और नहीं फिर से नहीं यह यह तो पीजे पढ़ना अरे एक सेकंड यह तो मदमक्ख्या है मतलब यह तो मेरी उंगलियों से भी चोटी है मैं किस बार से ररना हूँ है हटो तो अब हम लोग बना लेते हैं अपना प्लैटफॉर्म अगली आने वाली है हम लोग की पिस्टन्स फिर उनके अब्जर्वर्स एंड डन हम लोग का यह पुरा का पुरा प्लैटफॉर्म तो बन चुका है और तुम लोग को पता है यह पुरा का पुरा सॉफ्ट चीजों से बन हुआ है इसका मतलब मैं थोड़े बात मजे ले सकता है इसके उपर और नीचे से देखो तो यह देख रहो पैसा ही पैसा मैं तो बोलूँगा अब तक बुरी खतरनाक पर नहीं है हम लोग की पुरी की पुरी मशीन अब चले इसको एक बार फाइनली टेस्ट करके देख लेते हैं ओके अगें प्लीज चल जाओ प्लीज चल जाओ मशीन नहीं चल पाई और पूरे दो घंटों के बाद ओके प्लीज अब चल जाओ चल जाओ चल गई भाई साब इतना सारा टाइम क्यों लग गया मुझे इसको फिक्स करने में अभी पूरी की पूरी ऐसे करके मूव हो रही है इसका मतलब मैं इसके उपर अपने ऐसे करके ब्लोक्स प्लेस कर सकता हूँ और यह वो भी exactly अपनी position में रहेंगे जब यह machine move करेगी अब देखो मैं चाहता हूँ कि इसके उपर हम लोगों के villagers भी हो और बाकी सब शीजे भी हो लेकिन यह तो उनके लिए बड़ी ही अनसेफ है क्योंकि मैं खुद गल्ती से यहां से गर जाता हूँ तो मुझे लग रहे हैं यहां पर लोगों को वाल्स बराने की सब जरूरत है एटलीस अब मुझे इसका मेकैनिजम तो पता चल चुका है हम लोग इनको अराम से बना ले दे हैं यहीं पे भी वही सेम अफजर्वर्स और पिस्टन लग जाएंगी और ऐसे करके हम लोगों की फ्रंट और बैक वाली वाल तो बन चुकी हैं बस साइड वाली वाल के अंदर थोड़ी सी प्रॉप बाई अरे तो जैसे की मैं बोल लाता है यह थोड़ी और कॉम्प्लिकेटेड़ हैं लेकिन कोई ना हम लोग इनको मैंच कर लेंगे सिर्वी किसी तरीके से वो क्या है ना हर किसी वाल के अंदर मुझे ऐसे करके पिस्टन लगानी है लेकिन इता तो हम लोग मैंनेज करी सकते हैं वन्ना मैं मैं माइनक्रफ्ट यूट्यूबर के रह गया और एक्शली इंट्रेस्टिंग बास क्या है जैसे कि हम लोगा ग्राउंट यह भी हम लोग की स्टिकी ब्लॉक से बनी है इसका मतला मैं को डेकोरीड भी कर पाऊंगा मैं तुम लोग को पता है इसका मतलब क्या है हम लोग का पूरा कपूरा एक्सिरियर्ट कप्लीट हो चुका है अब बस हम लोग को इसका अंदर का पार्ट बनाना है मतलब घर और बाकी सब चीज़ें और इसको घर जैसी फील देने के लिए यहाँ पर नीचे घास होनी चाहिए महास के तो कोई कमी नहीं है मनों को अरे वो गदा रास्ते में है क्या ओके इनफ गदा पना हो गया फाइनली ग्रास ले ले लेते है अपनी ओके इनफ होगी और हमनों की जमीन फाइनली कम्पलीट छोटा है पर घर है लेकिन यह दूसरे वाकिंग आउसे से तो डेफिनिटली बहुत बड़ा है ऐसा लग रहा है हम लोग अभी भी जमीन के उपर ही है अब दिखो यहाँ पर घर बनाने तो बड़ा ही सिंपल है क्या सोचो हो इसके पिलार समलोग बैंबू बलॉक से बना लेंगे पूरी थीम को रखने के लिए मैं सोचो हो इसकी वाल्स हम लोग एंड स्टोन से बनाते है और विंडोस की जग़ा पर हमलों का रेड वाला गिलास तो परफेक्ट है और आई थिंग फ्लोर के उपर भी हमलों क बैंबू का टेक्चर काफी बढ़िया है बिल्कुल जैपनीज वाली फील आरी है यहां पर अगर तुम लोग सूच रोके मैं यहां पर चेंज क्यों लगा रहा हूं वह इसलिए है क्योंकि इस घर के इंदर कोई भी एर स्पेस में होना चाहिए वनना मुव होने विक पर हम ल पिस्टन्स पुष करती है तो लेकिन इसका बहुत ही असान सल्यूशन है मैं सिंपली एक अनिमल फार्म बना लुग है इसलिए अब से तुम मेरे कबजे में हो एक्यामरा तुनिए अब प्लीस अंदर चली जाओ अरे कित्ती बारी है यहां ने तो यार ऐसी मार्ण अब चलो दूसरे को भी लेके आजाते हैं अंड बिश क्या हों क्या कर रहा है वह दोरा वरा पढ़ गए है कैसे आइधिंक मैं डिफेक्टिव पीस ले आऊ लेकिन चलो अब आएगा सबसे इंट्रेस्टिंग वाला पार्ट नाम करन तो भी तुमारा नाम होगा राज और ये भाई तुमारी सिम्रन फिर के हुआ था कहानी के अंदर अरे हाँ इन दोनों को एक दूसरे से प्यार हो जाता है और इनके लड़के का नाम होता है बाबुजी ऐसे तो नहीं गई थी DDL लेकिन चलो एनिवेज कोशाल परिवार है नेक्स्ट हम लोगों को अपने विलिजर्स लेकर आने और लगली मेरे यही पी पास में विलेज है अब भाई तो में इसके अंदर आओगे लगता तो है ओके पहला बंदा किडने अरे सॉरी सॉरी मतलब स्लेक्ट हो चुगा है अब भाई मुझे पूरे रास्ते अपनी मशीन तक इस रेल को लेके जाने चाहिए तार आरन मेरा सार आरन अचागी यह पूरी की पूरी ट्रैक देख रहो वाट इस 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 इंता लंब ट्रैक बनाया मैं तो एक लिजाने के लिए पूरे रास्ते द और नहीं पास होनी दिये, यह तो बढ़िया वंद है यार अपना हेलो तुम सही तो हो ना मतलब और नहीं फिर से चाल बस बस भाई अरे अब यह तो पाटी शुरू हुई या गुडबाई भाई मुझे तुम पर नाज है अरे यह वापस क्यो आ रहा अरे वापस होगा यह का चला है नहीं ना सच बहता रहा हूँ यह विलेजर्स मेरे सारे मेटरियल्स चूस दालेंगे होगे मैंने यहां पर अपनी पट्रियां बिचा दीए और अगर तुम लोग यहां पर देखो मैंने यहां बहुत बड़ा स्पीड कबूस दीए जिसकी विलसे ही मुमेंटम बना के हम लोगी मशीन के उपर चला जाएगा और जा सिमरण जा अर रुकोर सिमरण तो अल्लेडी मशीन के उपर है मैं क्या बोले मैं निकला कितना हो तो इस चौर है वो गटी लेके मेरा भी इंतजार करो मैं भी आरहो आरतो एक मोड आया येस वाह पहुच गए वाह पर विलिजर कहा है वह अच्छा अपुली हो मुनसे जादा गुस्ता ना होगा और प्राइस जादा बढ़ा देगा ये दोनों भी आगे इनकी बूट को भाटा देगा अरे बापरे नेधराहिट की उससे पढ़िये इनों को ये क्या कर दिया मैंने भाई मुका ही सही है मेरा इस्ती गंदी पढ़िया सिधर दोन देके मारिये मैंने इनको सारे विलिजर्स को अमनों के आ चुके है कौन जादा स्ट्रोंगर है आज तो भाई होई जाए एंड भाई ये भी चलना सुद्वार है ओके भाई ये माइनक्राफ की इस्टिरी की बड़ी चीद होने वाली है क्योंकि आज तक एक वाकिंग आउस बैटल निया है और अच्छा भी उलेता है ओके आई थिंक ये तो नो मिलने माले है ये सीधे इसके पैर के अंदर जाकर टक्राएगा एंड उफ और सर फोड़ दिया उसका उसने एंड क्या ये मशीन अपने एक पैर के बेना चल सकती है वो क्या ओड़ा है रेंडम पीस पूड़ गया तूड़ गई इसके तो पूरी के पूरी बॉड़ी के उपर लाद पड़ी है और हम लोग के ये वाली मशीन का एक पैर यहाँ पर पर भयाना के ये तो लिटली वाट ये विलेजर भार निकल के आगए अरे तब ही इन ही लोगों ने वो उपर पीस को डी अटाइच करा और वहाँ से कूद के आगए होंगे और अरे नहीं तीनों की वूल पड़ी हुए यहाँ पर तो हुए यहाँ